फीचर्स बेटा हम लोग लास्ट क्लास में स्टडी कर चुके हैं। अब हम आगे के फीचर्स को डिस्कस करेंगे। तो इसमें सबसे पहला फीचर आता है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट, कि इनके फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कैसे होते हैं। जैसे एल्गी में हमने अलग-अलग पढ़ा, ग्रीन एल्गी के अंदर अलग फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं, ब्राउन एल्गी में अलग फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं, रेड एल्गी में अलग से फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं। तो वैसे ही आपके Bryophytes के अंदर कैसे फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होंगे वो हमें डिस्कस करना है। तो इनके अंदर भी बेटा chlorophyll A, chlorophyll B and carotenoids present होते हैं। क्या प्रेजेंट होते हैं? Chlorophyll A, chlorophyll B and carotenoids. तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट काफ़ी हद तक ग्रीन एल्गी से मिलते जुलते हैं। रिजर्व फूड की अगर हम बात करें तो इनके केस में रिजर्व फूड मटेरियल होता है स्टार्च। तो इनके केस में भी जो रिजर्व फूड मटेरियल होता है वो होता है स्टार्च। नेक्स्ट अगर हम रिप्रोडक्शन की बात करें तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। तो इनके केस में जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है वो अलग-अलग मेथड से होता है। जैसे कि ट्यूबर्स बनते हैं या फिर जेमा के थ्रू रिप्रोडक्शन हो रहा है या फिर बेटा फ्रेगमेंटेशन से होता है। किससे होता है? फ्रेगमेंटेशन। या तो ट्यूबर्स बन जाए या जेमा की फॉर्मेशन हो जाए या फिर फ्रेगमेंटेशन मेथड से ही वो क्या कर जाए बेटा, मल्टीप्लाई कर जाए। अब इसमें जैमा को हम डिटेल में पढ़ेंगे कि जैमा क्या है। हमने पहले भी एनसीईआरटी में भी डिस्कस किया था कि जैमा क्या है। Green multicellular bilobed asexual bud. ये क्या है बेटा? ग्रीन कलर की मल्टी सेलुलर बाइलॉब्ड एसेक्सुअल बड है, जो आपको किसमें देखने को मिलेंगे बेटा? रिसेप्टिकल्स होती है छोटी छोटी, जिनको हम कहते हैं जैमा कप। क्या कहते हैं बेटा? जैमा कप। जैमा कप के अंदर आपको प्रेजेंट, अ, देखने को मिलेंगी जैमा।
और जैमा कैसे स्ट्रक्चर होती है बेटा? बाईलोब्ड स्ट्रक्चर होती है। कैसे स्ट्रक्चर होती है? बाईलोब्ड। दो लॉब आपको देखने को मिलेंगे, एक लॉब और दूसरा लॉब, ठीक है। किसके अंदर प्रेजेंट होती है? ये होती है स्मॉल रिसेप्टिकल। और ये जैमा कप आपको कहाँ देखने को मिलेंगी? Dorsal surface of the thallus. जो इनकी प्लांट बॉडी का डोर्सल सरफेस है, मतलब अपर सरफेस, उसके ऊपर आपको जैमा कप देखने को मिलेंगी और इन जैमा कप के अंदर आपको जैमा देखने को मिलेंगी, ठीक है। होता क्या है, ये मल्टीप्लाई कैसे करती हैं? ये जो जैमा होती हैं ये पेरेंट बॉडी से डिटैच होती हैं, यहाँ से सेपरेट होकर के रिलीज हो जाएंगी। और जब ये पेरेंट बॉडी से डिटैच होती हैं तो जर्मिनेट करती हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है बेटा, दो जर्मिनल नॉच होती हैं, यहाँ से एक थैलस डेवलप होता है और यहाँ से दूसरा थैलस डेवलप होता है, ठीक है। और वो एक नए थैलस में मॉडिफाई हो जाते हैं। इन सीक्वेंसेस को हम कहते हैं लेटरल नोच। हर नॉच के अंदर एक ग्रोइंग पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। हर नॉच में क्या होता है, एक ग्रोइंग पॉइंट होता है। Therefore one gemma produce two thalli simultaneously. ध्यान रखना, ये आपका एक जैमा है, इसके अंदर ये दो नॉच है और इन दो नॉच से आपके क्या बनेंगे, नए थैलस बनेंगे। तो एक जैमा दो थैलाई बना सकता है साइमल्टेनियसली। कितने थैलाई बना सकता है? दो थैलाई बना सकता है। अब एक चीज क्वेश्चन आता है कि जैमा किसका पार्ट है। अब हमने कहा कि ये इनके डोर्सल सरफेस पे प्रेजेंट होता है, तो इनकी लाइफ में भी दो तरह के फेजेस होते हैं। एक तो होता है गैमेटोफिटिक फेज जो इनका डोमिनेंट होता है और दूसरा होता है स्पोरोफिटिक फेज। तो जैमा जो होता है ये इनके गैमेटोफिटिक फेज का पार्ट है, पार्ट ऑफ गैमेटोफिटिक फेज। ये इनके गैमेटोफिटिक फेज का एक पार्ट है बेटा, अगर आप देखो तो, ठीक है। इसका मतलब ये भी कैसा होगा, हैप्लोइड होगा, ठीक है। लेकिन ये किसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन में। प्रोपेगेशन का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन। प्रोपेगेशन का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन होता है, ठीक है। तो ये तो था इनके केस में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को लेकर के। अब हम बात करेंगे कि इनके केस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होती है। तो वो चीज देख लेते हैं कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगी।
तो अगर हम इनके केस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो आपने नोटिस किया होगा जब हमने एल्गी पढ़ा कि green algae isogamous, anisogamous and oogamous तीनों टाइप की थी। फिर जब हम ब्राउन एल्गी पे गए तो हमने कहा वो भी तीनों टाइप की है। लेकिन जब हम रेड एल्गी पे आए जो कि मोस्ट एडवांस क्लास है एल्गी की, तो हमने कहा था कि वो ऊगैमस टाइप है। इसका मतलब ऊगैमस जो फ्यूजन होता है गैमीट्स का वो एडवांस्ड करेक्टर है। कैसा करेक्टर है? एडवांस्ड। तो that means bryophyte algae से एडवांस्ड है, तो इनके केस में भी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की टाइप कैसी होगी? ऊगैमस टाइप होगी। इस पॉइंट पे भी आप कंपेयर कर सकते हैं कैसी टाइप होगी, ऊ टाइप। ऊ टाइप का मतलब क्या है? फीमेल जो गैमीट होंगे they are larger and non motile. Female gamete कैसे होंगे? लार्जर एंड नॉन मोटाइल। जबकि मेल गैमेट्स कैसे होंगे बेटा? मेल गैमेट्स होते हैं इनके केस में स्मॉलर एंड मोटाइल, स्मॉल होते हैं और मोटाइल होते हैं। ठीक है, सेक्स ऑर्गन की अगर हम बात करें कि सेक्स ऑर्गन कैसे होते हैं, तो एक चीज ध्यान रखना, मेल एंड फीमेल जो गैमेट होंगे they are formed on separate sex organ, either on same plant और डिफरेंट प्लांट। इसका मतलब मे बी प्लांट आपका मोनोशियस हो या भी मे बी प्लांट आपका कैसा हो, डाइओशियस हो। मोनोशियस प्लांट का मतलब है एक ही प्लांट में फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है, प्लस का साइन हम फीमेल के लिए यूज करते हैं, और मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट भी है। ठीक है, फीमेल और मेल दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट आपको कहाँ देखने को मिलेंगे? एक ही प्लांट में। और डाइओशियस का मतलब है मेल रिप्रोडक्टिव प्लांट अलग पार्ट पे होगा और फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर जो होंगी वो अलग पार्ट पे होंगी, अलग प्लांट पे होंगी। तो यहाँ पे सेपरेट प्लांट होते हैं, मेल प्लांट अलग होता है, फीमेल प्लांट अलग होता है। जबकि मोनोशियस कंडीशन में एक ही प्लांट में आपको मेल सेक्स ऑर्गन भी देखने को मिलेंगे और फीमेल सेक्स ऑर्गन भी देखने को मिलेंगे। ठीक है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज वो क्या है कि इनके जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं they are multicellular and jacketed.
सेक्स ऑर्गन कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर होते हैं और जैकेटेड होते हैं। मल्टी सेलुलर और जैकेटेड ये एडवांस कैरेक्टर है। एल्गी के केस में हमने क्या कहा था? यूनिसेलुलर होते हैं और नॉन जैकेटेड होते हैं, जिसमें हमने फिर एक्सेप्शंस बताया था कारा के केस में कि जो कि मल्टी सेलुलर और जैकेटेड था। तो बाकी के जो प्लांट्स हैं उनमें मल्टी सेलुलर एंड जैकेटेड होगा, प्रोटेक्टिव जैकेट उनके अराउंड प्रेजेंट होगी, ठीक है। तो सेक्स ऑर्गन के बारे में हमने डिस्कस किया कि इनके केस में सेक्स ऑर्गन होते हैं मल्टी सेलुलर एंड जैकेटेड। अब सेक्स ऑर्गन को हम कहेंगे क्या, चाहे वो सेक्स ऑर्गन आपके एक ही प्लांट में बन रहे हैं या अलग-अलग प्लांट में बन रहे हैं। मेल सेक्स ऑर्गन को हम कहेंगे एंथेरिडियम। ध्यान देना बेटा, ये कंपैरिजन भी आपको करना है, ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट में आता है कि किसके केस में सेक्स ऑर्गन को क्या कहेंगे, मेल में क्या कहेंगे और फीमेल में क्या कहेंगे। तो ब्रायोफाइट के केस में मेल सेक्स ऑर्गन्स को कहा जाता है एंथेरिडियम और फीमेल सेक्स ऑर्गन्स को कहेंगे आर्चिगोनियम। फीमेल सेक्स ऑर्गन को क्या कहेंगे? आर्चिगोनियम, ठीक है। जैकेटेड होता है, ये प्रोटेक्टिव जैकेट में आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। इनका जो मेल सेक्स ऑर्गन होता है, जो एंथेरिडियम होता है बेटा, वो शॉर्टली स्टॉक्ड होता है। आपको एक छोटी सी स्टॉक देखने को मिलेगी, शॉर्टली स्टॉक्ड। शेप कैसी होती है ये देखो, या तो राउंडेड होता है या क्लब शेप भी बोलते हैं। इसकी शेप को हम क्या बोलेंगे? राउंडेड और क्लब शेप्ड। शेप कैसी है? राउंडेड एंड क्लब शेप्ड है बेटा ये, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट अगर हम देखें इनका तो वो क्या आता है, इसके बाहर आपको ये प्रोटेक्टिव जैकेट आपको दिखाई दे रही है, इट is called jacket. और जैकेट के अंदर आपको मास ऑफ एंड्रोसाइट सेल देखने को मिल रहा है। ये क्या है? एंड्रोसाइट सेल्स है, बहुत सारी एंड्रोसाइट सेल्स हैं। तो it is the mass of androcyte cell, these are androcyte cells. यही एंड्रोसाइट सेल आगे जाकर के बेटा क्या बनाएँगी? बाईफ्लैजुलेटेड, बाईफ्लैजुलेटेड स्पर्म्स बनाएँगी, मेल गैमीट बनाएँगी, जिनको हम बोलेंगे एंथीरोजोइड।
जू वर्ड किसके लिए आता है? मोटिलिटी के लिए। तो ये मोटाइल है, यही एंड्रोसाइट सेल आगे जाकर के बाईफ्लैजिलेटेड स्पर्म की फॉर्मेशन करती है, जिनको हम एंथीरोजोइड्स कहते हैं। क्या कहते हैं? एंथीरोजोइड्स कहते हैं। तो आपकी एंथेरिडियम की शेप तो कैसी है? राउंडेड एंड क्लब शेप, ऐसी शेप होगी, राउंडेड या क्लब शेप का होगा, छोटी सी स्टॉक होगी, बाहर प्रोटेक्टिव कवरिंग होगी, जैकेट, अंदर आपको मास ऑफ एंड्रोसाइट सेल देखने को मिलेगा जो आगे जाकर के बाईफ्लैजिलेटेड स्पर्म्स बना लेते हैं। इसी तरीके से अगर हम आर्चिगोनिया को देखें तो इसकी शेप होती है flask shape, it is flask shaped. ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना है। इसका ये जो लोअर डायलेटेड पार्ट है, ये वाला पार्ट, ठीक है, इस लोअर डायलेटेड पार्ट को हम कहते हैं वेंटर, वेंटर रीजन है। और ये जो अपर नेक लाइक स्ट्रक्चर है, स्लेंडर इलोंगेटेड पार्ट है, इट इज कॉल्ड नेक। इसको हम क्या कहते हैं बेटा? नेक कहते हैं, ठीक है। तो इसकी बॉडी को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया। अपर इलोंगेटेड जो पार्ट है इसको नेक बोला और नीचे का जो डायलेटेड पार्ट है इसको हमने कहा वेंटर, ठीक है। वेंटर रीजन में आपको दो चीजें देखने को मिलेंगी, एक तो आपको एग देखने को मिलेगा, सिंगल एग होता है, और एक आपको देखने को मिलेगी वेंटर कैनाल सेल। शॉर्ट में हम इसको वीसीसी कहते हैं, वेंटर कैनाल सेल, ठीक है। नेक रीजन में आपको एक रो दिखाई देगी सेल्स की, और इस रो ऑफ सेल्स को हम कहते हैं नेक कैनाल सेल। ये जो रो ऑफ सेल आपको दिखाई दे रही है, ये वाली सेल, ये कहलाएँगी नेक कैनाल सेल। और टिप के ऊपर ये है बेटा लिड सेल, ठीक है। होता क्या है, कैनाल सेल का क्या मतलब है वो मैं आपको बता देती हूँ। आर्चिगोनिया जब मैच्योर होता है तो नेक कैनाल सेल और वेंटर कैनाल सेल म्यूसिलेजिनस हो जाती है और एक पाथवे क्रिएट करती हैं स्पर्म की एंट्री के लिए, जगह खाली करती हैं बेटा, और ये स्पेस म्यूसिलेज से फिल हो जाता है और ये एक पाथवे प्रोवाइड करती है किसके लिए, स्पर्म की एंट्री के लिए।
लेकिन किसके अंदर नेक कैनाल सेल का नंबर कितना होता है, वीसीसी का नंबर कितना होता है? जब आप लीवर वॉट पढ़ोगे तो हम अलग बताएंगे, मॉसेस पढ़ोगे तो अलग बताएंगे, टेरिडोफाइट पढ़ोगे तो वो हम अलग बताएंगे। तो ये चीज आपको इनका नंबर याद करना पड़ेगा। ब्रायोफाइट में वेंटर कैनाल सेल होती है वन, एक ही वेंटर कैनाल सेल देखने को मिलेगी, यहाँ पर भी हमने एक ही दिखाई है। एग जो होगा हमेशा एक ही बनेगा, लेकिन नेक कैनाल सेल जो है उनका नंबर लीवर वॉर्ट में अलग होता है और मॉसेज में अलग होता है। लीवर वॉर्ट में क्या होता है, अलग होता है, और मॉसेज में अलग होता है। लीवर वॉर्ट्स में इसका नंबर होता है बेटा फोर टू सिक्स, जबकि मॉसेज में इसका नंबर होता है सिक्स टू टेन। कितना होता है, सिक्स टू टेन। कई बुक्स में आपको सिक्स टू ट्वेल्व भी देखने को मिलेगा, तो दोनों ही आपको ध्यान रखने हैं। देख लेना ऑब्जेक्टिव में क्या आंसर दिया हुआ है, सिक्स टू टेन या सिक्स टू ट्वेल्व का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। लेकिन इसमें कुछ पर्टिकुलरली एग्जाम्पल्स के बारे में मैं आपको बता देती हूँ जो कि पूछा जाता है। रिक्सिया जो है उसके अंदर वीसीसी का नंबर है ना, सॉरी एनसीसी कितने हैं, नेक कैनाल सेल, वीसीसी तो हमेशा एक ही रहेगा, इसमें होता है फोर टू सिक्स। इसका एक एग्जाम्पल है मार्केंशिया, लीवर वोट का एग्जाम्पल है। लीवर वोट में मार्केंशिया में एनसीसी का नंबर होता है five to seven, rarely eight भी हो जाता है, कभी कभार बहुत रेयर केसेस में आपको एट नंबर भी देखने को मिलेगा नेक कैनाल सेल का। एक क्लास है एंथोसिरोटॉप्सिडा, उसका एक मेंबर है एंथोसिरोज। एंथोसिरोज के अंदर नेक कैनाल सेल का नंबर है सिक्स। और एक मॉसेज में एग्जाम्पल है फिनेरिया, फिनेरिया के अंदर बेटा nine to ten neck canal cells है। ठीक है, होता क्या है प्रोसीजर देखो, अब ये मैकेनिज्म आपका समझने वाला मैकेनिज्म है, ध्यान से देखना। ठीक है, इसमें क्या होता है, एट मैच्योरिटी, जब आपका आर्चिगोनिया मैच्योर हो जाएगा, ध्यान से समझना बेटा, तो उस केस में क्या होगी, जो वीसीसी है और नेक कैनाल सेल है ये सभी डीजनरेट हो जाएंगी। क्या हो जाएंगी, डीजनरेट। ध्यान से देखना, वीसीसी और नेक कैनाल सेल क्या हो जाएंगे, डीजनरेट। और डीजनरेट होने के बाद ये एक म्यूसिलेजिनस सिक्रीशन देती है, म्यूसिलेजिनस, अ, कोटिंग बना देंगे, दे फॉर्म है म्यूसिलेज। और एक चीज ध्यान देना, इनका जो म्यूसिलेज होगा It is, it contain sucrose. इसके अंदर क्या मिलेगा आपको? सुक्रोज मिलेगा। ब्रैकेट में हम लिखेंगे सुक्रोज क्या है, एक शुगर है और साथ में पोटेशियम आयन होता है। ये चीज इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देना। मैंने क्या कहा है कि जब आपका आर्चिगोनिया मैच्योर हो जाता है तो इसकी नेक कैनाल सेल और वेंटर कैनाल सेल म्यूसिलेज बना लेती है और ये म्यूसिलेज शुगर और पोटेशियम आयन में रिच होता है। ठीक है, फिर क्या होता है, इसका मतलब क्या है कि ये जो आर्चिगोनिया है ये क्या करता है, एंथीरोजोइड्स को अट्रैक्ट करने के लिए केमिकल्स की सिक्रीशन करता है। इसका मतलब ये जो एंथीरोजोइड्स हैं ये आर्चिगोनिया की तरफ अट्रैक्ट होंगे और क्योंकि वो इसके लिए केमिकल सिक्रीशन दे रहा है और एंथीरोजोइड केमिकल की तरफ मूवमेंट कर रहे हैं, तो ये मूवमेंट क्या कहलाएगी बेटा, कीमोटैक्सिस मूवमेंट। क्या कहलाएगी? कीमोटैक्सिक मूवमेंट। ठीक है, ध्यान देना, आपने टेंथ क्लास में आप पढ़ के आए हो ग्रोथ मूवमेंट पढ़ के आए हो ना, ठीक है, तो ये आप मूवमेंट कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन में पढ़ के आए हो। कीमोटैक्सिस होता है, फोटोटैक्सिक होता है, कीमो, कीमो, ट्रॉपिक भी होता है जो ल-, अ, केमिकल की तरफ मूवमेंट होती है। तो यहाँ पे कैसी मूवमेंट होती है बेटा, कीमोटैक्सिस मूवमेंट होती है। कैसी मूवमेंट होती है? कीमोटैक्सिक मूवमेंट होती है। ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, केमिकल की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है तो एंथीरोजोइड कीमोटैक्सिस मूवमेंट शो करते हैं। होता क्या है इसके बाद, जो यहाँ पे म्यूसिलेज फिल था, ये म्यूसिलेज क्या करता है, बाहर से वाटर को एब्जॉर्ब करता है। किसको एब्जॉर्ब करता है? वाटर को। और वाटर को जब ये एब्जॉर्ब करेगा तो ये स्वेलअप होगा। क्या होगा? स्वेलअप होगा। जब ये स्वेलअप होगा तो ये लिड रीजन जो है, लिड जो सेल्स है ये ओपन हो जाएँगी। ठीक है, लिड क्या हो जाएगी? ओपन हो जाएगी। तो ये लिड सेल्स को सेपरेट कर देगी नेक रीजन से। ये आपका लिड वाला जो पार्ट है ये यहाँ से हट जाएगा, लिड रिमूव हो गई है। यहाँ पे जो वेंटर कैनाल सेल थी वो म्यूसिलेज में कन्वर्ट हो चुका है। तो that means सीधा सीधा कहने का मतलब क्या है कि ऊस्फेयर तक पहुँचने के लिए एंथीरोजोइड्स के लिए रास्ता क्या हो गया है, क्लियर हो गया है। ठीक है, ध्यान से देखना, वेंटर कैनाल सेल और नेक कैनाल सेल ये डिजनरेट होकर के म्यूसिलेज में कन्वर्ट हो चुके हैं। ऊपर से इन्होंने वाटर को एब्जॉर्ब किया जिसकी वजह से प्रेशर क्रिएट हुआ और उस प्रेशर की वजह से लिड सेल सेपरेट होगी। तो लिड सेल हट चुकी है, नेक कैनाल सेल और वेंटर कैनाल सेल भी डीजनरेट हो चुकी है और आपका एंथेरोजोइड केमिकल की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है, कीमोटैक्सिस मूवमेंट कर रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या करेगा, वेंटर तक आएगा, अट्रैक्ट होगा, इसके अंदर जाएगा और एग के साथ फर्टिलाइज हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फर्टिलाइज हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना, male gamete from antheridium swim in a film of water. अब मेल को क्या चाहिए, मूवमेंट के लिए कोई मीडियम चाहिए, तो इसके लिए मीडियम का काम कौन करेगा, वाटर। हमने कहा ना पॉलिनेशन और फर्टिलाइजेशन के लिए क्या चाहिए, वाटर चाहिए। फिर ये स्विम करके एंथेरोजोइड्स तक जाएगा और वहाँ जाकर के एग के साथ फर्टिलाइज हो जाएगा। तो जैसे ही फर्टिलाइजेशन होगा हमारे पास क्या बन जाएगा बेटा, जाइगोट बन जाएगा। जैसे ही फर्टिलाइजेशन होगा क्या बन जाएगा, जाइगोट बन जाएगा। अब यहाँ पे ध्यान रखना, फर्टिलाइजेशन कैसी है, फर्टिलाइजेशन इज जूडियोगैमस। गैमी का मतलब होता है फ्यूजन, और फ्यूजन किस वजह से हो रहा है, मोटाइल गैमेट। मेल गैमेट आपका मोटाइल है, वो खुद ही मूवमेंट करके कहाँ तक आ रहा है, एग तक आ रहा है। तो अगर मेल गैमेट मोटाइल हो और वो खुद ही मूवमेंट करे तो उस फ्यूजन को, उस फर्टिलाइजेशन को हम कहते हैं जूडियोगैमस। लेकिन अगर मेल गैमेट को लाने का काम पोलन ट्यूब करे और वो नॉन मोटाइल हो, जैसा कि हायर प्लांट्स में होता है, तो वो कहलाती है बेटा साइफोनोगैमस। लेकिन मेल गैमेट मोटाइल है लेकिन फिर भी पोलन ट्यूब बन रही है, तो वो कंडीशन होती है जूडियो साइफोनोगैमस। तो इनके केस में कैसी होती है, जूडियोगैमस होती है, मतलब मेल गैमेट मोटाइल होता है, खुद से मूवमेंट करके कहाँ आते हैं, एग तक आते हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या होता है, आपका जाइगोट जो है वो कंटिन्यूअस डिवीजन करेगा, लेकिन बेटा मियोसिस नहीं करेगा, ठीक है, माइटोसिस करेगा, कोई भी रेस्टिंग फेज नहीं है, ये कंटिन्यूअस डिवीजन करेगा और क्या बना देगा, एम्ब्रियो बना देगा। क्या बना देगा, एम्ब्रियो। फिर क्या होता है, एम्ब्रियो फर्दर डिफ्रेंशिएट करेगा दो लेयर्स में, कौन कौन सी, एम्फीथीशियम, ध्यान से देखना अब डिटेल शुरू हो गई है बेटा, और एंडोथीशियम। एम्ब्रियो जो है वो फर्दर डिफ्रेंशिएट करेगा एम्फीथीशियम एंड एंडोथीशियम में। अब एम्फीथीशियम आगे क्या बनाएगा, एंडोथीशियम आगे क्या बनाएगा, ये मैं आपको बता देती हूँ, ध्यान से देखना बेटा, ये चीज इंपॉर्टेंट है। तो देखें आप लोग, अगर इसके अंदर, अ, ब्रायोफाइट के केस में हम तीन क्लासेस को डिस्कस करेंगे सभी में, क्योंकि एम्फीथीशियम और एंडोथीशियम का रोल अलग-अलग हो सकता है, लिटिल बिट वेरिएशन है, तो इनको हम सेपरेटली कर रहे हैं। इसकी एक क्लास है लीवर वॉट। लीवर वॉट जिसके मेंबर है उस क्लास को हम कहते हैं हिपैटिकोप्सिडा। जैसे ग्रीन एल्गी हमने कॉमनली कहा था और उसकी क्लास क्या थी, क्लोरोफाइसी। वैसे ही लीवर वॉट एक कॉमन टर्म है और इसकी क्लास क्या है, Hepaticopsida. That means Hepaticopsida class के मेंबर्स को हम कॉमनली क्या कहते हैं, लीवर वॉट। इसी तरीके से ब्रायोप्सिडा क्लास के मेंबर्स को कॉमनली क्या कहा जाता है, मॉसेस। बेसिकली एनसीईआरटी तो दो ही क्लास पढ़ा रही है, लेकिन एक और क्लास होती है जिसके ज्यादातर मेंबर एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, जिसके मेंबर को हम हॉर्नवॉर्ट कहते हैं और क्लास का नाम है एंथोसीरोटॉप्सिडा। तो हिपैटिकोप्सिडा के मेंबर्स में, मतलब लीवर वॉर्ट्स में, एम्फीथीशियम जो है वो स्टेराइल जैकेट बनाता है और एंडोथीशियम अंदर का फर्टाइल स्पोरोजिनस टिश्यू बनाएगा। ये तो क्या बनाएगा, स्टेराइल जैकेट बनाएगा, और ये क्या बनाएगा, अंदर का फर्टाइल स्पोरोजिनस टिश्यू बनाएगा। जबकि मॉसेज में क्या होता है, एम्फीथीशियम वॉल लेयर्स बनाएगा प्लस में एयर स्पेसेस बनाएगा, और endothecium columella and sporogenous tissue बनाएगा। अब ये कॉल्यूमेला क्या होता है, एयर स्पेसेस क्या होते हैं, ये आगे हम स्पोरोफाइट में पढ़ने वाले। इसके जो हॉर्न वॉट है वो भी क्या करेंगे, एम्फीथीशियम उनके केस में वॉल लेयर्स बनाएगा और स्पोरोजिनस टिश्यू बनाएगा। ध्यान से देखना, बाकी दो ग्रुप में स्पोरोजिनस टिश्यू बना रहा है एंडोथीशियम, लेकिन हॉर्न वॉट में स्पोरोजिनस टिश्यू भी कौन बना रहा है, एम्फीथीशियम बना रहा है। इनके केस में एंडोथीशियम क्या बनाता है, कॉल्यूमेला बनाता है। ये आपको एक बार याद करना पड़ेगा। ज्यादातर केसेस में वॉल लेयर की फॉर्मेशन एम्फीथीशियम कर रहा है, लेकिन हॉर्न वॉट में ये वॉल लेयर के साथ साथ स्पोरोजिनस टिश्यू भी बना रहे हैं, जो कि इसका फर्टाइल पार्ट है। ठीक है, इसके बाद क्या होता है बेटा, वेंटर की जो वॉल है जिसमें फर्टिलाइजेशन हो चुका है, अब वो एनलार्ज होगी along with the developing embryo, और वो क्या करेगी, एक प्रोटेक्टिव एनवेलप बनाएगी जिसको हम कैलिप्ट्रा कहते हैं। क्या कहते हैं, कैलिप्ट्रा। इस डायग्राम को समझने की कोशिश करो। ये है हमारा वेंटर पार्ट। अब इस एग ने फर्टिलाइजेशन कर लिया है तो हमारे पास क्या बन गया है, जाइगोट। जाइगोट से फिर इसने फर्दर डेवलपमेंट की, किसमें कन्वर्ट हो गया, एम्ब्रियो में। तो that means ये ग्रो कर रहे हैं। ठीक है, तो इसका वेंटर वाल जो होती है बेटा, उसके अराउंड भी एक प्रोटेक्टिव कवरिंग बन जाती है जिसको हम कहते हैं कैलिप्ट्रा।
मतलब आपके आर्चिगोनिया में चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं। अब क्या हो गया, वेंटर की वॉल एनलार्ज होती है। क्यों एनलार्ज हो रही है? क्योंकि अंदर जो एम्ब्रियो बना है वो भी एनलार्ज हो रहा है, तो वो उसको अकोमोडेट करने की कोशिश करती है और अपने बार वेंटर अपने अराउंड एक प्रोटेक्टिव एनवेलप बना लेता है जिसको हम कैलिप्ट्रा कहते हैं। अब इस कैलिप्ट्रा का फंक्शन क्या है? It function as transpiration shield around the immature capsule, क्योंकि ये स्पोरोफिटिक फेज डेवलप हो रहा है, एम्ब्रियो से आपका स्पोरोफिटिक फेज डेवलप हो रहा है, ठीक है, जाइगोट के डिप्लॉयड होता है तो स्पोरोफाइट बना रहा है, तो फुट सीटा एंड कैप्सूल बनेंगे। तो इमेच्योर कैप्सूल के केस में ये ट्रांसपीरेशन शील्ड का काम करता है, मतलब एक्सेसिव वाटर वेपर की फॉर्म में लॉस्ट ना हो, उसको रोकता है, ठीक है। दूसरा, कैप्सूल की नॉर्मल डेवलपमेंट के लिए भी ये चाहिए होता है। किसके लिए चाहिए होता है? For the normal development of the capsule. अब क्या होता है, ये तो डेवलपमेंट स्टार्ट हो रही थी, अब क्या हो जाएगा, एम्ब्रियो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, स्पोरोफाइट में डेवलप हो जाएगा और वो डिफ्रेंशिएट कर जाएगा किसमें, तीन पार्ट्स में, foot, seta and capsule. Capsule इसका फर्टिल, फर्टाइल पार्ट होता है। इसमें एक चीज ध्यान देना, ये कई बार पूछ लेते हैं, एंथोसिरोज का जो स्पोरोफाइट होता है वो तो मोस्ट एडवांस्ड होता है, फ्यूनेरिया का स्पोरोफाइट मोस्ट कॉम्प्लेक्स होता है और रिक्सिया का स्पोरोफाइट सबसे सिंपलेस्ट होता है। क्यों होता है रिक्सिया का सबसे सिंपलेस्ट? क्योंकि इसके केस में फुट और सीटा एब्सेंट होते हैं, सीधा क्या होता है, कैप्सूल होता है, इसलिए कैप्सूल ही इनका गैमेटोफाइट से कनेक्टेड होता है, उसके अंदर थैलस के अंदर एम्बेडेड होता है। अब आपका कैप्सूल बन गया है, ठीक है। तो कैप्सूल में क्या होगा, जैसे कि हम लाइफ साइकिल में पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि कैप्सूल के अंदर आपके क्या डेवलप होंगे बेटा, स्पोर की फॉर्मेशन होगी। तो देखो जो इनका कैप्सूल पार्ट है, इस कैप्सूल पार्ट में बेटा स्पोर मदर सेल डेवलप होंगी, ठीक है। फिर स्पोर मदर सेल में मियोसिस होगा। अब मियोसिस होगा तो क्या बनेंगे, हैप्लोइड स्पोर बनेंगे। हैप्लोइड क्यों? क्योंकि आपका मियोसिस हो रहा है, स्पोर मदर सेल कैसी थी, डिप्लॉयड थी, कैप्सूल की बाकी की सेल्स भी कैसी होंगी, डिप्लॉयड होंगी। एक चीज और ध्यान रखना, इनके केस में जो स्पोर्स बनते हैं वो शो करते हैं होमोस्पोरी। होमोस्पोरी का मतलब क्या है, जितने भी स्पोर बनेंगे they are similar in size.
सारे के सारे साइज में क्या होंगे बेटा? सिमिलर होंगे। ये चीज आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, साइज में क्या होंगे? सिमिलर होंगे। होमोस्पोरी शो करते हैं। क्या शो करते हैं बेटा? होमोस्पोरी। ठीक है, इसके बाद क्या होता है? स्पोर का डिस्पर्सल होना है, डिस्पर्स। लेकिन इनके केस में स्पोर कैसे डिस्पर्स होंगे वो हमें देखना है, तो वो चीज मैं आपको बता देती हूँ। लीवर वॉर्ट में इनका डिस्पर्सल अलग तरीके से होता है। मॉसेस क्योंकि एडवांस्ड है तो इनकी एनसीईआरटी में भी हमने डिस्कस किया था कि इनका जो स्पोर डिस्पर्सल होता है वो मोर इलेबोरेट होता है किसके कंपैरिजन में, आपके लीवर वॉर्ट के कंपैरिजन में। लीवर वॉर्ट में तो क्या होता है, स्पोर डायरेक्टली जर्मिनेट हो जाएँगे और क्या बना लेंगे, गैमेटोफिटिक थैलस बना लेंगे। जबकि मॉसेज में क्या होता है बेटा, हमने क्या बताया था, दो तरह की स्टेजेस होते हैं। सबसे पहले जब आपका स्पोर जर्मिनेट होता है तो वो क्या बनाएगा, प्राइमरी प्रोटोनीमा। फिर प्राइमरी प्रोटोनीमा से क्या बनेगा, सेकेंडरी प्रोटोनीमा। तो प्रोटोनीमा तो इनके केस में फर्स्ट स्टेज को रिप्रेजेंट करता है। उसके बाद सेकेंडरी प्रोटोनीमा की लेटरल बड से आपकी क्या अराइज होगी, लीफी स्टेज अराइज होगी। तो लीफी स्टेज क्या है इनकी, सेकंड स्टेज है। ठीक है, इसमें एक चीज ध्यान रखना है, इनका जो प्राइमरी प्रोटोनीमा है इसकी ग्रोथ कैसी है, ये एपिकल ग्रोथ शो करता है। एपिकल का मतलब क्या है, ये आपका प्रोटोनीमा जा रहा है तो ये ग्रोथ कैसे करेगा, नई सेल इसके टिप पार्ट पे ऐड होती जाएँगी, तो ऐसे बढ़ता जाएगा, एपिकल ग्रोथ शो करेगा। क्या शो करेगा, एपिकल ग्रोथ शो करेगा। ठीक है, इसमें एक चीज ध्यान रखना, इसका जो प्राइमरी प्रोटोनीमा है एपिकल ग्रोथ शो करता है और इसके केस में ऑब्लिक सेप्टा होते हैं। सेप्टा भी कैसे होता है, ऑब्लिक होते हैं। ऑब्लिक का मतलब होता है तिरछे। कैसे होंगे बेटा, तिरछे होंगे। ठीक है, जगह जगह पे सेप्टा बड्स बना लेगा, सेप्टा बड्स आर प्रेजेंट। और हमने क्या क्या कहा था कि जो इसकी बड्स होती हैं, ठीक है, they germinate to grow two type of branches. और वो टू टाइप ऑफ ब्रांचेस कौन सी है, बड जर्मिनेट करेंगी और दो टाइप की ब्रांच बना लेंगी, टू टाइप ऑफ ब्रांचेस। और ये दो टाइप की ब्रांचेस कौन कौन सी है, अपर रीजन में तो ये बनाएगा ग्रीन कलर की क्लोरोनीमल ब्रांचेस। कौन सी ब्रांचेस बनाएगा? क्लोरोनीमल ब्रांचेस। और लोअर रीजन की तरफ ये बनाएगा कलरलेस राइजोइड। ठीक है, इस प्राइमरी प्रोटोनीमा ने ये दो तरह की ब्रांचेस बना ली, कई सारी ब्रांचेस बना लेगा और नीचे की तरफ क्या बना लेगा बेटा? राइजोइड्स बना लेगा। ठीक है, फिर इस प्राइमरी प्रोटोनीमा से क्या डेवलप होगा? Secondary protonema. फिर सेकेंडरी प्रोटोनीमा की लेटरल बड से क्या बनेगा बेटा? लीफी स्टेज। और इस लीफी स्टेज में क्या होता है? स्टेम लाइक एक्सिस होता है which bear leaf like appendages, जिसके ऊपर क्या होते हैं? लीफ लाइक अपेंडेजेस होते हैं। प्रोटोनीमा का डायग्राम मैं आपको दिखा देती हूँ, ध्यान से देखना। ये है आपका प्रोटोनीमा, ये इसके राइजोइड्स हैं, ठीक है, नीचे की तरफ राइजोइड्स हैं, ऊपर की तरफ ग्रीन ब्रांचेस है, और ये है इसकी बड। ग्रोथ कैसी होगी? एपिकल होगी। तो इसका मतलब अगर कोई आपसे पूछ ले कि इनका प्रोटोनीमा कैसा होता है, तो प्रोटोनीमा कैसा होता है? ग्रीन कलर का होता है, क्रीपिंग होता है, ब्रांच होता है और फ्रिक्वेंटली फिलामेंटस स्टेज होती है जिसके अंदर एडवेंटिशियस बड्स होते हैं, और जो आगे जाकर के क्या देगा बेटा? लीफी शूट देगा। क्या देगा? लीफी शूट देगा। एक चीज ध्यान देना, इनका जो प्रोटोनीमा होता है ये फिलामेंटस ग्रीन एल्गी से रिजेंबल करता है अपनी स्ट्रक्चर में, फिजियोलॉजी में और ग्रोथ में। ये सजेस्ट करता है algal ancestry of the bryophyte, कि ब्रायोफाइट की ओरिजिन किससे हुआ है? एल्गी से हुआ है। ठीक है, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट का एंसेस्टर कौन है? एल्गी है। ठीक है, तो ये आपने लाइफ साइकिल पढ़ी, तो इसमें हमने कुछ चीजें देखी हैं। तो अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो यहाँ पे बेटा आज का आपका लेक्चर खत्म होता है। I think.